नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ गुजराती एक स्पेशल रेसिपी khandvi। ये khandvi आप सभी ने कभी ना कभी खाई होगी या फिर आप सभी ने कभी ना कभी इसे देखा होगा। ये khandvi जितनी दिखने में बढ़िया लगती है उससे ज़्यादा ये बनाने में इतनी आसान है और ये गुजराती स्पेशल रेसिपी है। तो चलिए बनाते हैं। तो khandvi बनाने के लिए देखिए एक मिक्सर जार ले लेना है और इसके अंदर हम डालेंगे बेसन। तो देख सकते हैं एक कप मैंने बेसन डाल दिया है, उसी कप से एक कप इसके अंदर दही आपको ऐड करनी है। आप घर की भी ले सकते हैं, मार्केट की भी। और उसी कप से इसके अंदर हम डालेंगे दो कप पानी। जो जो मेज़रमेंट बताया उस हिसाब से ही कीजिएगा। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल दे, स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट और इन सभी को ना आपको ढककर अच्छे से पीस लेना है। वैसे तो हम इसे बाउल में भी बना सकते हैं, पर ये मिक्सर में बनाने से एक फ़ायदा है कि कोई भी बेसन की गुठली नहीं रहती है और फटाफट से भी अच्छे से हो जाता है। अब आपको एक कढ़ाई ले लेनी है, गैस पर नहीं रखना है, बस इसे ऐसे ही प्लेटफॉर्म पर रख दे। इसके ऊपर एक पतली जाली वाली छन्नी रख दे और ये जो हमने ये गोल बनाया था ना, इसे आपको छान लेना है। देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से छान लिया। अब ये छन्नी को हम हटा लेंगे। अब हम गैस को ऑन करेंगे और ये कढ़ाई को रखेंगे और आंच को मध्यम कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम कर लीजिए और मध्यम आंच पर इसे लगातार चलाते जाएंगे और इसे देखिए मिक्सर या करछी की मदद से आपको पकाना है। अब देखिए अगर आप रुक जाते हैं, इसे मिक्स नहीं करते हैं तो क्या होगा, बेसन नीचे जाकर जम जाएगा और आपकी khandvi अच्छे से नहीं बनेगी, क्योंकि बेसन जो है वो जल्दी से गाढ़ा हो जाता है। अभी आप देख सकते हैं इसका गोल बिल्कुल पतला है, ये गाढ़ा हो जाए तब तक हमें पकाना है। तो बस लगातार चलाते जाए और मध्यम आंच पर आप इसे पकाएं। देख सकते हैं बेसन की जो कंसिस्टेंसी है वो बदलती जा रही है धीरे-धीरे। तो इसी तरह से चलाते जाना और पकाते जाना है। यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से ये हो जाएगा दो से तीन मिनट में ही। देख सकते हैं इस तरह से हो जाए ना, तो बस इसे आपको गैस को बंद कर लेना है। ये khandvi के लिए बस इसी कंसिस्टेंसी वाला हमें मिश्रण चाहिए। अब यहाँ पर आप इसे, ये जो khandvi है ना, आप थाली के उल्टा कर कर उसके पीछे वाले हिस्से पर भी बना सकते हैं या फिर प्लेटफॉर्म पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गर्मा गर्म जो गोल है khandvi के लिए बस प्लेटफॉर्म पर निकाल लीजिए और इसे अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए। तो यहाँ पर इस तरह से स्प्रेड कर लेना है, कोई भी करछी की मदद से या कोई भी ये स्क्रैपर की मदद से कर सकते हैं। जितना हो सके इसे आपको पतला करना है। और अगर आपको प्लेटफॉर्म पर नहीं करना है तो कोई थाली ले लीजिए, उसे उल्टा कर लीजिए और उसके ऊपर ये गोल लगाइए और उसे फैला लीजिए। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। बस इसे फैलाने के बाद आपको इसे ठंडा होने रख देना है ऐसे ही। जैसे ये ठंडा हो जाए ना तो आपको देख सकते हैं बीच से हम कट लगा रहे हैं नाइफ़ की मदद से।
और अब इसकी हम स्ट्रिप्स कट करेंगे और थोड़ी सी मोटी मोटी स्ट्रिप्स कट करनी है, यानी कि मोटी मोटी पट्टियाँ कट करनी है, ताकि आप खांडवी जब फोल्ड करें तो वो अच्छे से हो अच्छा एक पीस लगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, चलिए अब इसे हम फोल्ड करेंगे। और जैसे कि मैंने आपको कहा, देख सकते हैं कितनी आसानी से हो गई। और ये खांडवी की एक और ख़ास बात है कि इसमें तेल का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं होता, बस थोड़ा सा ही तेल का इस्तेमाल होता है। तो ये बहुत ही हेल्दी भी ऑप्शन है और टेस्टी भी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, बस इसी तरह से हम खांडवी बनाते जाएँगे। देख सकते हैं इस तरह से आपको बस फोल्ड करते जाना और ये बढ़िया से रोल्स आप देख सकते हैं कितने बढ़िया लग रहे हैं। जैसे आप मार्केट में देखते हैं, बस वैसे ही अब खांडवी के ऊपर ना एक तड़का लगाया जाता है। उसके लिए एक गैस को ऑन करके एक छोटा सा तड़का पैन रख देंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ सिर्फ आधी चम्मच तेल। तेल जैसे गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी राई, चुटकी भर इसके अंदर हम हींग डाल देंगे और चार से पाँच कड़ी पत्ते डाल देंगे और उन सबको हम थोड़ा सा पका लेंगे। तड़का देख सकते हैं राई चटकना शुरू हो जाए ना तो तुरंत ही आपको गैस को बंद कर लेना है और ये तड़के को आपको खांडवी के ऊपर इस तरह से डाल देना है। खांडवी बहुत ही टेस्टी बनी थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। बस ये तड़के को खांडवी के ऊपर इस तरह से डाल दीजिए और इसी के साथ ना इसके ऊपर आपको थोड़ा सा नारियल का बुरादा डालना है। नारियल का बुरादा डाला जाता है, पर अगर घर पर अवेलेबल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे स्किप कर लीजिएगा। तैयार है गुजराती स्पेशल खांडवी, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगी और मुझे कमेंट्स बताइए कैसी लगी रेसिपी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.